तो लेसर हिमालय की कुछ इंपॉर्टेंट रेंजेस देख लेते हैं। जैसे कि लेसर हिमालय में यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर एंड हिमाचल प्रदेश में पीर पांजल रेंज, फिर धौलाधर रेंज और लेसर हिमालय में ही यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट पीक दिखाई देता है जिसका नाम है त्रिशूल। ओके, ये त्रिशूल यहाँ पर है। उसके बाद यहाँ पर उत्तराखंड में तीन इंपॉर्टेंट रेंजेस दिखाई देती है, एक है नागाटिब्बा रेंज, फिर मसूरी रेंज, फिर कुमाऊं हिल्स। कुमाऊं हिल्स और इन सब के वजह से यहाँ पर इसका नाम है कुमाऊं हिमालय। ओके, हॉरिजॉन्टल डिवीजन में हम इसे कुमाऊं हिमालय कहते हैं। उसके बाद नेपाल में जो रेंज दिखाई देती है उसका नाम है महाभारत रेंज। और अरुणाचल प्रदेश में जो चार हिल्स हम देखते हैं, एक है Dafla hills, Miri hills, Abor hills, उसके बाद यहाँ पर मिशमी हिल्स, ये सब भी यहाँ पर लेसर हिमालय के पार्ट है। इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर हमने देखा था कि greater Himalaya and lesser Himalaya के बीच में जो वैली का प्रदेश फॉर्म होता है उसमें जम्मू एंड कश्मीर में कश्मीर वैली प्रेजेंट है। नीचे हमने लाहौल एंड स्पीति वैली देखी थी। लाहौल एंड स्पीति वैली के नज़दीक हमने चंद्रताल यहाँ पर रामसर साइट भी देखी थी। कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स भी हमने इस एरिया के देख लिए थे। उसी तरीके से लेसर हिमालय में यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो लोकेशंस आती है उसमें श्रीनगर आता है, फिर यहाँ पर शेषनाग लोकेशन आती है। शेषनाग क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ से झेलम रिवर का ओरिजिन है। उसके बाद यहाँ पर हमें जम्मू भी लेसर हिमालय में दिखाई देता है, धर्मशाला भी लेसर हिमालय में प्रेजेंट है, मनाली, <clears throat> उसके बाद ब्यास कुंड। ब्यास कुंड किस लिए फेमस है? क्योंकि यहाँ से ब्यास रिवर का ओरिजिन है। उसके बाद यहाँ पर कलसी, देहरादून, ऋषिकेश, ये सब भी हमें यहाँ पर लेसर हिमालय में दिखाई देते हैं। कलसी ये लोकेशन है, वहाँ पर टोन्स रिवर यमुना रिवर को आके मिलती है। ओके, इसे ध्यान में रखना है। उसके बाद हम यहाँ पर शिवालिक रेंज, अब शिवालिक रेंज भी हमें यहाँ पर पंजाब के एरिया से देख लेके हमें यहाँ पर सिक्किम तक दिखाई देती है। ओके, इसके बाद भी यहाँ पर प्रेजेंट है, लेकिन उसका प्रेजेंस बहुत कम हो जाता है, बहुत नैरो यहाँ पर बेल्ट प्रेजेंट है, इसलिए हम यहाँ पर सिक्किम तक उसको प्रोमिनेंटली स्टडी करते हैं। ओके, तो यहाँ से इसको ध्यान में रखना है शिवालिक रेंज को। उसके बाद हमने यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस देखे थे, जैसे कि अभी हम रिवर्स देखते हैं तो सिंधु नदी को हमने पहले ही देख लिया था। उसके बाद शेषनाग से यहाँ पर झेलम रिवर का ओरिजिन है। ओके, झेलम रिवर के ऊपर हमने यहाँ पर दाल वुलार लेक देखे थे। उसके बाद यहाँ पर ये दाल लेक, वुलार लेक, ये झेलम रिवर के ही बेसिन में यहाँ पर प्रेजेंट है। ओके, वुलार लेक के माउथ के ऊपर हमने कौन सा डैम देखा था? तो उसका नाम था तुलबुल डैम। ओके, अगर रामसर साइड का हमने यहाँ पर ये यहाँ पर अगर हमने रामसर साइड में अगर देखा तो यहाँ पर खुल जा, ये जो वुलार लेक है, वुलार लेक के ऊपर हमने यहाँ पर तुलबुल प्रोजेक्ट देखा था जो उसके माउथ के ऊपर बनाया गया था। और वुलार लेक में और दो इंपॉर्टेंट रिवर्स हमें यहाँ पर देखी थी झेलम रिवर के साथ, उनके नाम थे Madhumati river and Arin river, right. तो ये second largest fresh water lake है एशिया का, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर Physical map <clears throat> के ऊपर हम देखेंगे, उसके बाद यहाँ पर नीचे कुछ इंपॉर्टेंट पासेस भी दिखाई देते हैं लेसर हिमालय में, जैसे कि यहाँ पर बुर्जिल पास, सॉरी बनिहाल पास है। ओके, तो बनिहाल पास यहाँ पर श्रीनगर को जम्मू के साथ कनेक्ट करता है। ओके, इसे ध्यान में रखना है। इसी के साथ जम्मू के नज़दीक हमें यहाँ पर एक, एक रामसर साइट दिखाई देती है जिसका नाम है सुरिनसार मानसार। यहाँ पर एक नेशनल पार्क भी है जो यहाँ पर चिनाब रिवर के नज़दीक हमें दिखाई देता है जिसका नाम है किश्तवाड़ नेशनल पार्क। यहाँ पर चिनाब रिवर का ओरिजिन हमने देखा था चंद्रा एंड भागा रिवर के साथ यहाँ पर। और चिनाब रिवर के जो ऊपर हमें इंपॉर्टेंट डैम्स दिखते हैं, एक है दुलहस्ती, ये भी यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में प्रेजेंट है। उसके बाद यहाँ पर बागिलहार, फिर सलाल, ये इंपॉर्टेंट जो डैम्स है ये चंद्र चिनाब रिवर के ऊपर प्रेजेंट है। ओके, उसके बाद हमने यहाँ पर नीचे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर लेसर हिमालय में हमें और एक पास दिखाई देता है जिसका नाम है बारालाचा पास। ये बारालाचा पास हमें ऊपर की तरफ कारगिल को और नीचे की तरफ मनाली को कनेक्ट करता है। ओके, इसे ध्यान में रखना है। और उसी के नीचे हमें एक और एक पास है जिसका नाम है रोहतांग पास। ओके, तो कारगिल से लेके मनाली को आने तक हमें दो पासेस लगते हैं, एक है बारालाचा पास और दूसरा है रोहतांग पास। ओके, और ये मनाली के बाद मनाली से लेके अगर आपको स्पीति वैली की तरफ जाना है तो आपको यहाँ पर ये कुंजुम पास लगेगा। ओके, ये कुंजुम पास लाहौल एंड स्पीति को भी यहाँ पर कनेक्ट करता है, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ये सब यहाँ पर <clears throat> कुमाऊन हिल्स में प्रेजेंट है। और हिमाचल प्रदेश में इस एरिया में जो हिल्स प्रेजेंट है उसे हम क्या कहते हैं, कुल्लू हिल्स कहते हैं। ओके, कुल्लू हिल्स के नज़दीक हमें यहाँ पर ये सब नेशनल पार्क दिखाई देते हैं, great Himalaya national park, Pin valley, Kheerganga. Okay, इनको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अगर नेशनल पार्क्स में देखोगे तो यहाँ पर ये सब आपको यहाँ पर ग्रेट हिमालय, पीन वैली, खीरगंगा, ये सब आपको यहाँ पर कुल्लू हिल्स, ओके, कुल्लू के वैली में, ओके, कुल्लू वैली या फिर कुल्लू हिल्स में हमें दिखाई देते हैं। ओके, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, तो इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर अ, रावी रिवर आती है। ओके, रोहतांग पास के नज़दीक यहाँ पर रावी रिवर का ओरिजिन है और रावी रिवर के ऊपर आपको एक डैम दिखाई देगा जिसका नाम है चामेरा डैम। ओके, उसके बाद यहाँ पर थेइन डैम भी रावी रिवर के ऊपर प्रेजेंट है, वो यहाँ पर पंजाब में प्रेजेंट है। और थेइन डैम का जो रिजर्वायर है उसी को हम यहाँ पर रंजीत सागर डैम भी कहते हैं। उसके बाद उसके नीचे हम अगर देखेंगे तो कुल्लू हिल्स के नज़दीक ब्यास कुंड है। ब्यास कुंड से हमें यहाँ पर ब्यास रिवर का ओरिजिन दिखाई देता है। तो यहाँ पर महाराणा प्रताप सागर प्रेजेंट है। Okay, Maharana Pratap Sagar dam present है, सॉरी। और ये dam Pong, sorry, Maharana Pratap Sagar reservoir, यहाँ पर पोंग, अ, जो डैम बना है उसके रिजर्वायर को यहाँ पर महाराणा प्रताप सागर डैम कहते हैं। ओके, और उसके बाद यहाँ पर सतलज रिवर हमने देखी थी। सतलज रिवर इंडिया के अंदर यहाँ पर जो बॉर्डर के ऊपर पास है उसको यहाँ पर शिपकिला पास कहते हैं, वहाँ से एंटर करती है। और फिर यहाँ पर ये हिमाचल प्रदेश से होते हुए पंजाब में एंटर करती है। और बॉर्डर के ऊपर हमें यहाँ पर भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट दिखाई देता है, जिसी का यहाँ पर जो रिजर्वायर है उसी को हम यहाँ पर गोविंद सागर कहते हैं। ओके, और ये जो, अ, यहाँ से रिवर आगे चल के जब यहाँ पर ब्यास रिवर यहाँ पर सतलज रिवर को आके मिलती है तो वहाँ पर हरी के बराज है। ओके, तो हरी के बराज से जो कनाल यहाँ पर शुरुआत होती है वो उसी को हम यहाँ पर इंदिरा गांधी कनाल कहते हैं। ओके, और ये जो कनाल यहाँ से निकाला गया है तो ये पूरी तरीके से यहाँ पर राजस्थान में जैसलमेर तक पहुँचता है, जैसलमेर बाड़मेर तक पहुँचता है। और यहाँ पर इसने एक तरीके से ग्रीन रिवॉल्यूशन का काम किया है। ओके, तो इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर हमें हमने देखा था कि Shivalik range and lesser Himalaya के बीच में जो वैली का प्रदेश फॉर्म होता है उसको हम यहाँ पर दून एंड द्वार कहते हैं। ओके, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा था कि greater Himalaya and lesser Himalaya के बीच में जो वैली का प्रदेश फॉर्म होता है उसको हम यहाँ पर Kashmir valley, Lahaul and Spiti valley के नाम से जानते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर lesser Himalaya and Shivalik range के बीच में जो यहाँ पर वैली का प्रदेश फॉर्म होता है उसी को हम यहाँ पर दून वैली या फिर द्वार वैली कहते हैं। दून वैली ये जो वेस्टर्न पार्ट है उसी को यहाँ पर दून वैली कहते हैं और यहाँ पर जो ईस्टर्न पार्ट है इसी को यहाँ पर हम द्वार कहते हैं। ओके, जो वैली का प्रदेश है लेसर हिमालय एंड शिवालिक के बीच में, इसी के वजह से जो यहाँ पर वॉर हुई थी उसी को हम यहाँ पर द्वार वार कहते हैं। ओके, अगर आपने मॉडर्न इंडिया में पढ़ा है तो यहाँ पर द्वार वार हुई थी। ओके, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये द्वार वार अंग्रेज और किसके बीच में हुई थी। ओके, तो यहाँ पर दून, दून वैली, तो दून वैली के नज़दीक यहाँ पर आपको पाटली दून, देहरादून, ओके, तो ये सब लोकेशंस हमें यहाँ पर दिखाई देंगे। तो इसी के नज़दीक आपको सिंबलबारा नेशनल पार्क भी दिखाई देता है जो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में प्रेजेंट है और उसी को लग के यहाँ पर Renuka valley, sorry Renuka lake भी प्रेजेंट है। ओके, तो सिंबलबारा नेशनल पार्क ये पाउंटा साहिब वैली में प्रेजेंट है, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है, पाउंटा, अ, पाउंटा वैली में। और यहाँ पर पाउंटा साहिब गुरुद्वारा भी प्रेजेंट है। पाउंटा साहिब गुरुद्वारा ये गुरु गोविंद सिंह जी ने बनाया था, इसको हम यहाँ पर रामसर साइट पढ़ते समय भी हमने यहाँ पर देखा था। ओके, ये रेणुका लेक यहाँ पर, ओके, ये यहाँ पर पाउंटा साहिब गुरुद्वारा यहाँ पर प्रेजेंट है। ओके, इसकी लोकेशन यहाँ पर है। तो यहाँ पर अगर नेशनल पार्क में आप देखोगे तो सिंबलबारा नेशनल पार्क, तो सिंबलबारा नेशनल पार्क यहाँ पर पाउंटा वैली प्रेजेंट है और ये वो गुरुद्वारा है। ओके, श्री गुरु गोविंद सिंह जी ने इसको बनाया था, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। तो उसके बाद यहाँ पर Physical map पे आप अगर देखोगे तो उसके नीचे हमने क्या देखा था कि यहाँ से यमुना रिवर का ओरिजिन देखा था, यमुनोत्री ग्लेशियर से। ये यहाँ पर नागटिब्बा रेंज के नज़दीक यहाँ पर यमुना रिवर का ओरिजिन दिखाई देता है और उसके ऊपर हमें यहाँ पर टोंस रिवर आते हुए दिखाई देती है। ये टोंस रिवर लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है यमुना रिवर की, इसको ध्यान में रखना है। और टोंस रिवर यहाँ पर यमुना रिवर को कलसी इस लोकेशन पे आके मिलती है। ओके, और उसके बाद यहाँ पर ये बॉर्डर से होते हुए यमुना रिवर बाद में गंगा रिवर को आके मिलती है। अब यहाँ पर गंगा रिवर का भी ओरिजिन था एज अ भागीरथी। हमने कहा देखा था कि गंगोत्री ग्लेशियर में से भागीरथी रिवर का ओरिजिन है और उसी के ऊपर, उसी के ऊपर हमने यहाँ पर टेहरी डैम देखा था जहाँ पर भील गंगा रिवर आके मिलती है भागीरथी रिवर को, राइट। उसके बाद बुग्याल पयार भी हम यहाँ पर देख चुके हैं और यहाँ से नीचे ये पूरा दून वैली का प्रदेश है। ओके, इस सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है, ये दून वैली का प्रदेश है। और उसके बाद यहाँ पर नीचे शिवालिक रेंज में आपको यहाँ पर नैनीताल लोकेशन दिखाई देगी, कहाँ पर, उत्तराखंड में। तो नैनीताल लोकेशन जो है इसी के नज़दीक हमें यहाँ पर गोमती रिवर का ओरिजिन दिखाई देता है। ओके, और नैनीताल के ही नज़दीक हमें यहाँ पर उत्तराखंड में जो नेशनल पार्क दिखाई देता है उसी का नाम क्या है, Jim Corbett national park. Okay, ये दुआर वैली मेरे यहाँ पर एज अ रिप्रेजेंटेटिव नेम रखा है। तो यहाँ पर ये पूरे प्रदेश में यहाँ पर दून वैली है और पूरा अगर ओवरऑल देखा जाए तो इस प्रदेश को हम यहाँ पर दुआर वैली कहते हैं। ओके, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है।
अब यहाँ पर गंगा रिवर जो है ये माउंटेनस एरिया से पास होती है और फिर यहाँ पर ऋषिकेश एंड हरिद्वार ये इंपॉर्टेंट लोकेशंस के थ्रू यहाँ पर पास होने के बाद फिर गंगा रिवर यहाँ पर प्लेन्स के प्रदेश में एंटर करती है। ओके, और उसके वजह से यहाँ पर तराई प्रदेश फॉर्म होता है। हमने देखा था यहाँ पर जब प्लेन्स ऑफ इंडिया देखे थे उस सम, उस समय हमने इन सब चीज़ों को यहाँ पर स्टडी किया है। ओके, तो अभी हम यहाँ पर लोकेशंस के ऊपर फोकस करेंगे। तो यहाँ पर ये तराई रीजन का प्रदेश है। उसके बाद यहाँ पर यमुना रिवर बॉर्डर से बहती है। ओके, और यहाँ पर आपको मेरठ भी दिखाई देगा। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसी को हम यहाँ पर हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी कहते हैं, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। ओके, और इसी एरिया से पास होते हुए अब गंगा रिवर को हम देखेंगे। ओके, सिर्फ गंगा रिवर को इस तरीके से स्टडी करेंगे। ओके, और उसके साथ हम उसकी सराउंडिंग की चीज़ों को देखेंगे। अब यहाँ पर गंगा रिवर बह रही है, तो गंगा रिवर की एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी जिसका नाम है रामगंगा। ओके, ये यहाँ पर लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी है, ये ऊपर की तरफ से आती है। ओके, नैनीताल के नज़दीक इसका ओरिजिन है, तो वहाँ से ये बहके हुए बहते हुए आती है। और यहाँ पर जो शुरुआती जोन में, ओके, जो यहाँ पर प्लेन का प्रदेश फॉर्म करती है गंगा रिवर एंड इसकी ट्रिब्यूटरीज, उसी को हम यहाँ पर क्या कहते हैं, रोहिलाखंड प्लेन। ओके, ये पूरा प्रदेश जो है इसको हम यहाँ पर रोहिलाखंड प्लेन कहते हैं, इसको ध्यान में रखना है। और यहाँ पर, अ, यहाँ पर मतलब मोस्टली हमें यहाँ पर ऑक्सबो लेक्स दिखाई नहीं देते। ओके, ऑक्सबो लेक्स जिस तरीके से रामसर साइट्स हम पढ़ते हैं तो हम देखेंगे अब ऑक्सबो लेक्स जो है हमें इस एरिया में दिखाई देते हैं। ओके, तो रोहिलाखंड प्लेन में तो हम मोस्टली हम यहाँ पर नहीं देखते, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट जो ट्रिब्यूटरी आती है, ओके, गंगा रिवर की, तो वो है यमुना रिवर। ओके, तो यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, पहली आती है यहाँ पर रामगंगा रिवर देखी थी, तो एक तरीके से हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी पहले देख लेते हैं। ओके, तो लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी जो सेकंड लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी है उसका नाम है गोमती रिवर। ये गोमती रिवर भी यहाँ पर ऊपर की तरफ से नैनीताल इस लोकेशन से उसका ओरिजिन, अ, हमें दिखाई देता है। और गो-, नौ-, गोमती रिवर जब यहाँ पर यूपी में आप देखोगे तो उसी जगह पर नैनीताल के नज़दीक हमें यहाँ पर जो important national park and tiger reserve दिखाई देता है उसका नाम है Pilibhit national park and tiger reserve. Okay, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। और उसके बाद ऊपर की तरफ से हमें यहाँ पर घग्गर रिवर दिखाई देगी। ओके, ये घग्गर रिवर जब हमें नेपाल से यहाँ पर आती है तो यहाँ पर आपको दुधवा नेशनल पार्क दिखाई देगा। ओके, ये भी एक टाइगर रिजर्व है, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। और घग्गर रिवर के बाद अब गोमती रिवर के ऊपर जो इंपॉर्टेंट लोकेशन है उनको भी नोट डाउन कीजिएगा, लखनऊ, सुल्तानपुर, जौनपुर, वाराणसी। मैं फास्ट में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये सब हम पहले पढ़ चुके हैं, ओके, लेक्चर्स में। और यहाँ पर घग्गर रिवर जो है ये हमें नेपाल के इसमें से आते हुए दिखाई देती है। ओके, यहाँ पर लिपुलेख के नज़दीक यहाँ पर इसका हमें ओरिजिन दिखाई देता है। और उसके इसी को घग्गर रिवर को यहाँ पर काली रिवर के नाम से भी जाना जाता है। ओके, आप लेक्चर देख लीजिएगा रिवर्स का, drainage system, Ganga river drainage system. उसके बाद यहाँ पर जो घग्गर रिवर आती है तो घग्गर रिवर की एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है राप्ती रिवर। ओके, अब ये राप्ती रिवर यहाँ पर नेपाल से उसका ओरिजिन है और राप्ती रिवर के ऊपर हमें यहाँ पर गोरखपुर ये लोकेशन दिखाई देती है। ओके, और ये जो रोहिलाखंड के बाद जो ये प्लेन का प्रदेश है, ओके, मिडल प्लेन का प्रदेश है उसी को हम यहाँ पर अवध प्लेन कहते हैं। ओके, और यहाँ पर ऑक्सबो लेक्स मिलना शुरू हो जाते हैं। ओके, बहुत सारे रामसर साइट्स भी है जो oxbow lake form, oxbow lakes है उनको हमें हमने रामसर साइट बना दिया है। ओके, वो सब हमें यहाँ पर इस एरिया में भी दिखाई देते हैं, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब घग्गर रिवर के बाद जो गंगा रिवर की ट्रिब्यूटरी है वो है गंडक रिवर। ओके, तो गंडक रिवर यहाँ पर नेपाल से उसका ओरिजिन दिखाई देता है। ओके, यहाँ पर और उसके बाद यहाँ पर जब बिहार में गंडक रिवर एंटर करती है तो उसी जगह पर हमें यहाँ पर वाल्मीकि नेशनल पार्क दिखाई देता है। ओके, ये भी एक टाइगर रिजर्व है, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। और यहाँ पर ऊपर से गंडक रिवर, भूरी गंडक, घूरी, ओके, और महानंदा भी थोड़े बहुत। ओके, तो उस सब इन सब रिवर्स के वजह से और इनकी ट्रिब्यूटरीज के वजह से यहाँ पर जो प्लेन का प्रदेश फॉर्म होता है बिहार के अंदर, उसको हम यहाँ पर मिठाला प्लेन कहते हैं। ओके, तो यहाँ पर ध्यान में रखना है कि गंगा रिवर जैसे पास होती है बिहार में से, तो गंगा रिवर के ऊपर नॉर्थ में हमें यहाँ पर मिठाला प्लेन दिखाई देता है और गंगा रिवर के साउथ में हमें यहाँ पर मगध प्लेन दिखाई देता है। ओके, तो ये गंडक रिवर जो सॉरी ये जो मिठाला प्लेन जो है, तो इसमें जो रिवर्स हम यहाँ पर देखते हैं उसमें हम यहाँ पर गंडक रिवर देखते हैं, उसके बाद यहाँ पर थोड़ी घाघरा रिवर देखते हैं, फिर भूरी गंडक भी देखते हैं, घूरी रिवर भी देखते हैं। इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ओके, ये जो घुरी रिवर जो है इसका ओरिजिन हम इसका एक्चुअल में नेम कोसी रिवर भी कहते हैं। ओके, कोसी को यहाँ पर सौरो ऑफ बिहार भी कहते हैं। और ये जो घुरी रिवर है इसका भी ओरिजिन हमें यहाँ पर तिब्बत के प्रदेश में दिखाई देता है। ओके, इसकी एक्चुअली ये सप्तकोशी रिवर, ओके, सात रिवर्स एक साथ मिलके यहाँ पर ये कोसी रिवर फॉर्म करते हैं। और इसकी जो इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है वो है अरुण रिवर। ओके, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। और फिर यहाँ पर जो नेपाल एंड बिहार का जो बॉर्डर है वहाँ पर हमें कोसी प्रोजेक्ट भी दिखाई देता है। फिर यहाँ पर बिहार में इसका नाम बदल के बाद में घुरी रिवर भी हो जाता है और ये यहाँ पर गंगा रिवर को कुर्सेला नाम की लोकेशन पे आके मिल जाती है। उसके बाद आती है महानंदा रिवर। महानंदा भी रिवर का ओरिजिन हमें यहाँ पर <clears throat> Bengal में दिखाई देता है टाइगर हिल के नज़दीक। ओके, और टाइगर हिल यहाँ पर लेसर हिमालय में आता है। ओके, इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ओके, शायद मैंने बताया नहीं था। तो ये जो टाइगर हिल जो है यहाँ से महानंदा रिवर का ओरिजिन दिखाई देता है और यहाँ पर कंकाल एंड भूरी ये दोनों इसकी ट्रिब्यूटरीज है, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। कंकाल भूरी यहाँ से नेपाल से आती है। और उसके बाद महानंदा रिवर ये ये लास्ट ट्रिब्यूटरी है। ओके, जो लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी जो होती है उसमें से ये लास्ट ट्रिब्यूटरी है महानंदा रिवर गंगा रिवर की। ओके, तो इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर गंगा रिवर बंगाल के अंदर, पश्चिम बंगाल के अंदर एंटर करती है। ओके, और एक्चुअली डिस्ट्रीब्यूटरीज फॉर्म होती है और फिर यहाँ पर बंगाल में एंटर करती है। ओके, अब यहाँ पर जो <clears throat> लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरीज के बाद जो राइट हैंड ट्रिब्यूटरीज आती है, तो राइट हैंड ट्रिब्यूटरीज मोस्टली यहाँ पर जो सेंट्रल हाईलैंड प्लेटू है इंडिया का, ओके, सेंट्रल हाईलैंड जो है वहाँ से एंटर करती है। ओके, वहाँ से उनका ओरिजिन है। तो इनको एक बार हम सिर्फ ब्रीफ में देख लेंगे। तो यहाँ पर राइट हैंड ट्रिब्यूटरीज में सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे यमुना रिवर को। ओके, ये जो यमुना रिवर है उसका ओरिजिन हमने यहाँ पर देख लिया था और यहाँ पर फिर यमुना रिवर यहाँ पर यूपी पंजाब के बॉर्डर से बहते हुए बाद में दिल्ली से बहते हुए यहाँ पर आखिर में यूपी में आके मिलती है गंगा रिवर को, राइट। तो यमुना रिवर की कुछ ट्रिब्यूटरीज है जैसे कि, और यमुना रिवर यहाँ पर आगरा इस लोकेशन से बहती है, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। दिल्ली भी यमुना रिवर के ऊपर आती है और यमुना रिवर के ऊपर दिल्ली के नज़दीक आपको एक इंपॉर्टेंट बर्ड सेंचुरी दिखाई देगी, उसका नाम है Okhla bird wildlife sanctuary. Okay, तो इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद जो सुल्तानपुर नेशनल पार्क है वो भी यहाँ पर यमुना रिवर की विसिनिटी में ही हमको दिखाई देता है। ओके, तो आगरा होने के बाद यहाँ पर यमुना रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है, लेकिन यमुना रिवर को हम यहाँ पर सेपरेटली पढ़ेंगे, इसलिए पहले right hand tributaries of Ganga देखेंगे। उसमें यमुना रिवर जहाँ पर मिलती है गंगा रिवर को, उसी के बाद एक और एक छोटी रिवर आके मिलती है गंगा रिवर को, उसका नाम है रेलान रिवर। ओके, ये रेलान नाम है। उसके बाद यहाँ पर हम नीचे की तरफ से देखेंगे तो सोन रिवर है, तो सोन रिवर का ओरिजिन हमें यहाँ पर अमरकंटक के नज़दीक दिखाई देता है और वहाँ से फिर यहाँ पर Bandhavgarh national park, Kaimur, Kaimur range जो है उनको क्रॉस करते हुए, रीवा पन्ना प्लेटू को क्रॉस करते हुए सोन रिवर यहाँ पर गंगा रिवर को मगध प्लेन में आके मिलती है। ओके, तो मगध प्लेन में एंटर करती है, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ये जो सोन रिवर है यहाँ पर ये विंध्यन रेंज को क्रॉस करते हुए चलती है। ओके, तो फिर यहाँ पर कैमूर रेंज, सोनपार हिल्स भी आपको दिखाई देंगे। सोन रिवर के ऊपर एक इंपॉर्टेंट डैम बनाया गया है जिसका नाम है बनसागर प्रोजेक्ट। ओके, और ये बनसागर प्रोजेक्ट जो है जहाँ पर बनाया गया है वहाँ पर एक गोपाड़ नाम की जो रिवर है वो यहाँ पर आके मिलती है सोन रिवर को। ओके, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है, Gopad river and Son river का जो कॉन्फ्लुएंस होता है उस रिवर, उस जगह पर हमें यहाँ पर ये बनसा, बनसागर प्रोजेक्ट दिखाई देता है। और उसके बाद यहाँ पर रिहांद रिवर यहाँ पर आके मिलती है सोन रिवर को। रिहांद रिवर प्रोजेक्ट भी आपको पता होना चाहिए। जो रिहांद प्रोजेक्ट जो है इसका जो रिजर्वायर है उसी का नाम है गोविंद बल्लभ पंत सागर। ओके, तो गोविंद बल्लभ पंत सागर ये कहाँ पर है, यानी गोविंद सागर के साथ इसको कंफ्यूज नहीं करना है। गोविंद सागर यहाँ पर भाखड़ा प्रोजेक्ट के ऊपर है और रिहांद प्रोजेक्ट के ऊपर हमें यहाँ पर गोविंद बल्लभ पंत सागर दिखाई देता है। ओके, ये रिजर्वायर है। और फिर यहाँ पर ये आके मिलती है सोन रिवर को, ये आके मिलती है यूपी में। ओके, एंड गोपाल रिवर आके मिलती है मध्य प्रदेश में। उसके बाद सोन रिवर यहाँ पर पटना के पहले यहाँ पर गंगा रिवर को आके मिल जाती है। और सोन रिवर उसके बाद आती है यहाँ पर हजारीबाग प्लेटू के नज़दीक उसका ओरिजिन है, वो उस रिवर का नाम है पुनपुन रिवर। ओके, और इसके बाद आती है फाल्गु रिवर। फाल्गु रिवर की एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी जिसका नाम है धांधर। ओके, और उसके बाद आती है मयूरकाशी। मयूरकाशी का भी ओरिजिन आपको यहाँ पर बिहार में दिखाई देगा। और मयूरकाशी रिवर जहाँ पर गंगा रिवर को आके मिलती है वहाँ पर कनाडा डैम बनाया गया है। अब ये जो कनाडा डैम यहाँ पर बनाया गया है, तो कनाडा डैम ये एक्चुअली कनाडा के मदद से हमने यहाँ पर ये इसको बनाया गया था और इसके वजह से इसको कनाडा डैम बन, इस, इसका नाम। ओके, अब यहाँ पर ये जो सब रिवर्स है, Son river, Punpun river, Phalgu river, Mayurakshi river, ये सब रिवर्स मिलके यहाँ पर गंगा रिवर जो बिहार बिहार में बहती है, उसके साउथ में जो यहाँ पर प्लेन्स का प्रदेश फॉर्म होता है उसको हम यहाँ पर मगध प्लेन कहते हैं। ओके, यहाँ पर ही मगध का एम्पायर था और इसके साउथ में, मगध प्लेन के साउथ में हमें जो प्लेटू दिखाई देता है उसी का नाम है यहाँ पर छोटा नागपुर प्लेटू। ओके, और छोटा नागपुर प्लेटू भी यहाँ पर तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। एक है हजारीबाग प्लेटू, उसके बाद मिडल पार्ट को हम छोटा नागपुर प्लेटू कहते हैं और उसके साउथ में जो है उसको हम यहाँ पर रांची प्लेटू कहते हैं, राइट। लेकिन ओवरऑल ये जो पूरा प्लेटू का पार्ट है इस सबको हम यहाँ पर छोटा नागपुर प्लेटू कहते हैं। छोटा नागपुर प्लेटू के यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट में हमें क्या दिखाई देता है, राजमहल हिल्स दिखाई देते हैं। ओके, तो राजमहल हिल्स छोटा नागपुर प्लेटू यहाँ पर का इंपॉर्टेंट पीक का नाम है, उसका नाम है पारसनाथ। ओके, इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब गंगा रिवर की राइट हैंड ट्रिब्यूटरीज देख ली, तो उसी के साथ यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट यमुना रिवर है, यमुना जो इंपॉर्टेंट राइट हैंड ट्रिब्यूटरी है उसकी यहाँ पर कुछ ट्रिब्यूटरीज हम यहाँ पर देख लेते हैं। ओके, बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज है यमुना रिवर की जो यहाँ पर सेंट्रल हाईलैंड में हमें यहाँ पर उनका ओरिजिन दिखाई देता है। ओके, और इनके विसिनिटी में बहुत सारे नेशनल पार्क्स भी यहाँ पर मध्य प्रदेश में प्रेजेंट है। जैसे कि ये पहली रिवर आती है उसका नाम है गंभीर रिवर। ओके, तो ये सब रिवर्स क्यों इंपॉर्टेंट है इन सबको हमने देखा था। यहाँ पर केवलादेव नेशनल पार्क जो है वहाँ से बहती है ये गंभीर रिवर, राइट। अब गंभीर रिवर जो है उसके बाद जो रिवर आती है उसका नाम है Banas river. Okay, sorry Banas river नहीं, बनास रिवर एक ट्रिब्यूटरी है चंबल रिवर की। ओके, और चंबल रिवर के यहाँ से जो उसकी ट्रिब्यूटरीज है उसका नाम है बनास रिवर। चंबल रिवर का जो ओरिजिन है हमें यहाँ पर मालवा प्लेटू में दिखाई देता है, इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और फिर चंबल रिवर की कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है जैसे कि काली सिंध, उसके बाद पार्वती, कुनो, बनास, ये सब यहाँ पर ट्रिब्यूटरीज है चंबल रिवर की। ओके, एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, काली सिंध, पार्वती, कुनो, बनास। अब यहाँ पर बनास रिवर जो है ये अरावली रेंज से यहाँ पर उसका ओरिजिन है और बनास रिवर की जो ट्रिब्यूटरी है उसका नाम है माशी। ओके, तो यहाँ पर ये बनास रिवर मेवाड़ प्लेटू से बहते हुए यहाँ पर बाद में बॉर्डर के नज़दीक यहाँ पर मध्य प्रदेश और राजस्थान के बॉर्डर के ऊपर यहाँ पर आके मिलती है चंबल रिवर को। ओके, अब यहाँ पर चंबल रिवर के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स बनाए गए, इसको हम यहाँ पर चंबल प्रोजेक्ट भी कहते हैं, तो इनको यहाँ पर ध्यान में रखना है। इनके नाम है गांधी सागर, उसके बाद महाराणा प्रताप सागर और फिर जवाहर सागर। ओके, तो यहाँ पर जो गांधी सागर जो है यहाँ पर मध्य प्रदेश में प्रेजेंट है और उसके बाद महाराणा प्रताप सागर एंड जवाहर सागर यहाँ पर राजस्थान में प्रेजेंट है, राइट। और यहाँ पर जो चंबल रिवर की दूसरी यहाँ पर इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है उसका नाम है काली सिंध, तो इसका भी ओरिजिन हमें यहाँ पर मालवा प्लेटू में दिखाई देता है। और ये भी यहाँ पर Mukundra hills and national park जो है, मुकुंदरा जो national park and tiger reserve है, तो वहाँ से बहते हुए चंबल रिवर को आके मिल जाती है। ओके, उसके बाद आती है पार्वती रिवर, इसका भी ओरिजिन मध्य प्रदेश में प्रेजेंट है। उसके बाद कुनो रिवर, ओके, ये सब यहाँ पर इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है चंबल रिवर की। और बाद में चंबल रिवर यहाँ पर यूपी में जाके गंगा सॉरी यमुना रिवर को आके मिलती है। ओके, अब चंबल रिवर के बाद जो इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है यमुना रिवर की उसका नाम है सिंध। ओके, ये सिंध यहाँ पर, ये भी यहाँ पर सेंट्रल हाईलैंड प्लेटू में हमें यहाँ पर दिखाई देती है उसका ओरिजिन, लेकिन इसकी जो ट्रिब्यूटरी उसका नाम क्या है, कुंवारी। ओके, तो इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर मध्य प्रदेश में से एक आती है जो जिसका नाम है बेटवा रिवर। बेटवा रिवर के ऊपर हमने एक पूरी हमारी मतलब, अ, I N S Betwa के बारे में भी हमने यहाँ पर जानकारी ली थी। ओके, उसके बाद यहाँ पर वन विहार, तो वन विहार नेशनल पार्क के नज़दीक यहाँ पर बेटवा रिवर का ओरिजिन है और इसके ऊपर जो इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट बनाया गया है उसको हम कहते हैं मोतीलाल प्रोजेक्ट। ओके, ये मोतीलाल प्रोजेक्ट कहाँ पर है, तो यहाँ पर ये बॉर्डर के नज़दीक है लेकिन यूपी में प्रेजेंट है। ओके, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। और इसकी जो ट्रिब्यूटरी है उसका नाम है धसान रिवर, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर Panna national park, Panna national park से बहने वाली रिवर का नाम है केन रिवर। ओके, और ये बुंदेलखंड प्लेटू यहाँ पर प्रेजेंट है और यहाँ से बहते हुए यहाँ पर फिर ये यमुना रिवर को आके मिलती है। ओके, फिर आती है बागेन रिवर, इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है, बागेन रिवर, केन रिवर, उसके बाद यहाँ पर Betwa river, Sindh river, Chambal river, फिर बनास रिवर, गंभीर रिवर, ये सब ट्रिब्यूटरीज है यमुना रिवर की। ओके, और हमने क्या देखा था कि यूपी में शुरुआत में जो यहाँ पर अर्लियर पार्ट में जो यहाँ पर प्लेन फॉर्म होता है जिसमें यहाँ पर हमें रामगंगा, गंगा, यमुना, उसके बाद यहाँ पर गोमती रिवर दिखाई देती है, वो उस प्लेन को हम कहते हैं रोहिलाखंड प्लेन। उसके बाद जो मिडल पार्ट में दिखाई देता है उसको हम यहाँ पर अवध प्लेन कहते हैं। और फिर आखिर में गंगा रिवर बिहार में तो जैसे बहती है तो गंगा रिवर के नॉर्थ में हम मिठाला प्लेन देखते हैं और गंगा रिवर के साउथ में हम यहाँ पर मगध प्लेन देखते हैं, राइट। तो इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर हम आते हैं अरावली रेंज की तरफ। जैसे कि हमने शिवालिक रेंज पूरी कर ली थी, उसके बाद यहाँ पर गंगा रिवर को हमने आप देख लिया, उसके बाद यमुना रिवर की ट्रिब्यूटरीज देख ली। अब आते हैं अरावली रेंज। ओके, तो अरावली रेंज की जो शुरुआत होती है तो यहाँ पर ऊपर की तरफ हम दिल्ली, दिल्ली से यहाँ पर इसको देखते हैं तो दिल्ली से लेके साउथ वेस्ट में, ओके, दिल्ली से लेके साउथ वेस्ट में आप गुजरात तक यहाँ पर अरावली रेंज को इसका एक्सटेंशन देख सकते हो। ओके, तो गुजरात में आपको यहाँ पर गुरु शिखर, अबू हिल्स, जारगा, ओके, ये सब यहाँ पर अरावली रेंज का ही पार्ट है। ओके, जारगा क्या है, तो अरावली रेंज को यहाँ पर दिल्ली के नज़दीक हम दिल्ली रिज इस नाम से जानते हैं। ओके, दिल्ली रिज कहते हैं अरावली रेंज को दिल्ली के नज़दीक, और अरावली रेंज को यहाँ पर सा-, अ, साउथ में, साउथ वेस्ट में यहाँ पर गुजरात के नज़दीक आपको जारगा इस नाम से जाना जाता है। ओके, अरावली रेंज को। अब यहाँ पर ही अबू हिल्स प्रेजेंट है। ओके, और गुरु शिखर यहाँ का हाईएस्ट पीक है, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अरावली रेंज से बहुत सारी इंपॉर्टेंट रिवर्स का ओरिजिन होता है जो यहाँ पर राजस्थान में बहती है, जैसे कि लूनी रिवर, उसके बाद Bandi river, Sukhri river, okay, Jawal river, ये सब यहाँ पर अरावली रेंज पे इन सब का ओरिजिन यहाँ पर प्रेजेंट है। ओके, तो इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और अरावली रेंज के यहाँ पर वेस्टर्न साइड में हमें कुछ नेशनल पार्क्स एंड कुछ प्लेटूज का प्रदेश दिखाई देता है। जैसे कि यहाँ पर हमने देखा था ये मेवाड़ प्लेटू अरावली रेंज के वेस्टर्न साइड में प्रेजेंट है। ओके, उसके बाद यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स है उसके जैसे कि सारिस्का national park and tiger reserve हमें यहाँ पर दिखाई देता है राजस्थान में। उसके बाद केवलादेव नेशनल पार्क, यहाँ से गंभीर रिवर का बहना हम, हमने देखा था। जयपुर जो लोकेशन है ये भी मेवाड़ प्लेटू में आती है। ओके, और यहाँ पर जो लेटेस्ट नेशनल टाइगर रिजर्व भी हमने देखा था, रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व, ये भी इसी एरिया में प्रेजेंट है। ओके, तो जयपुर, उदयपुर ये सब यहाँ पर हमें वेस्टर्न साइड में दिखाई देता है अरावली रेंज के, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और राजस्थान की अगर बात हो रही है तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स भी है, तो इनको यहाँ पर ध्यान में रखना है। जैसे कि यहाँ पर ये डिडवाना लेक, फिर सांबर लेक, ओके, ये सब यहाँ पर सॉल्ट वाटर लेक है, तो इनको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। ओके, तो सॉल्ट वाटर लेक कौन कौन से हैं? सांबर लेक, फिर डिडवाना लेक। उसके नीचे हमें एक और लेक दिखाई देता है उदयपुर के साउथ में, जिसका नाम है जयसामंद लेक। ओके, तो ये जयसामंद लेक यहाँ पर प्रेजेंट है। उसके बाद यहाँ पर नाक्की लेक प्रेजेंट है, जो यहाँ पर, अ, अबू हिल्स के नज़दीक आपको दिखाई देगा राजस्थान में। उसका नाम क्या है? Nakki lake. Okay, N A double K I, okay, double K I, Nakki lake यहाँ पर प्रेजेंट है। उसके बाद यहाँ पर हमने जैसे हम सबको प्रेजेंट है, यहाँ पर ग्रेट इंडियन डेजर्ट है। ओके, तो यहाँ पर ये पूरा एरिया जो है ये कच्छ, कच्छ का एरिया है, तो इसको भी यहाँ पर इसी के वजह से यहाँ पर इंदिरा कैनल बनाया गया था। ओके, यहाँ पर पानी लाने के लिए, और इसी की वजह से यहाँ पर खेती भी की जाती है। ओके, तो यहाँ पर जो डेजर्ट का एरिया है वहाँ पर कौन कौन से लोकेशन है, जैसे कि बाड़मेर हो गया, बाड़मेर तक हमने इंदिरा गांधी कनाल देखा था, राइट। फिर जैसलमेर हो गया, ऊपर की तरफ आपको बीकानेर दिखाई देगा। ओके, तो जोधपुर, ये सब यहाँ पर डेजर्ट के प्रदेश में आता है, और यहाँ पर ही इसको मालवा प्लेन भी कहते हैं। ओके, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर <clears throat> हमने लगभग अरावली रेंज से जिनका ओरिजिन है वो सब रिवर्स यहाँ पर देख ली थी, लेकिन उसके साथ ही यहाँ पर कुछ और भी रिवर्स है, जैसे कि एक बनास रिवर है जो यहाँ पर गुजरात में बहती है। ओके, बनासकांठा लोकेशन आपको पता होगा ये गुजरात में। उसके बाद यहाँ पर ये Saraswati river, Rupen river, Sabarmati river का भी ओरिजिन यहाँ पर अरावली रेंज में ही प्रेजेंट है। ओके, अबू हिल्स के नज़दीक हमें साबरमती रिवर का ओरिजिन दिखाई देता है, और साबरमती रिवर के ऊपर जो इंपॉर्टेंट लोकेशन है उसका नाम है गांधी सागर। ओके, तो गांधी सागर साबरमती रिवर के ऊपर प्रेजेंट है। उसके बाद माही रिवर का भी ओरिजिन हमें यहाँ पर अरावली हिल्स में ही दिखाई देता है, और फिर माही रिवर यहाँ पर भरूच पोर्ट के नज़दीक आके मिलती है अरेबियन सी में, राइट। तो इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ओके, तो लगभग हमने यहाँ पर गंगा रिवर की ड्रेनेज सिस्टम देख ली थी, ओके, पूरी लगभग देख ली है। उसके बाद अरावली रेंज देख ली। ओके, तो यहाँ पर अभी हम थोड़ा सा ब्रेक लेंगे और ओके, और उसके बाद यहाँ पर सेंट्रल हाईलैंड प्लेटूज, ओके, और उसके बाद नीचे की तरफ हम साउथ में निकलेंगे। ओके।